मित्रों नमस्कार। मित्रों, जैसा कि वर्तमान में एनसीटी कोर्स जो भी थे B Ed, एम.एड, बी.पी.एड, इनके प्रथम चरण की जो काउंसलिंग है मित्रों वो एंड होने जा रही है। 18 अगस्त तक ये काउंसलिंग एंड हो जाएगी और 20 अगस्त को मित्रों आपको जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग की जो वैकेंट सीटें रहेंगी बची हुई वो आपको वेबसाइट पर डिस्प्ले होने लगेंगी। और 21 अगस्त, सॉरी, 21 अगस्त 2021 से आपकी जो दूसरे चरण की काउंसलिंग है वो प्रारंभ होने जा रही है। मित्रों, ये जो काउंसलिंग है ये फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग का शेड्यूल था जो कि 19 अगस्त तक चली। मित्रों, अब आइए देखते हैं कि सेकेंड राउंड काउंसलिंग का शेड्यूल क्या रहेगा। ये जो शेड्यूल है मित्रों ये सेकेंड राउंड काउंसलिंग का है, एनसीटी कोर्स। इसमें वे सभी अभ्यर्थी शामिल हैं जो बीए बीएससी और बीए जो बी.एड करना चाहते हैं और बी.एड, एम.एड, बी.पी.एड के जो अभ्यर्थी हैं सभी के लिए यह शेड्यूल है मित्रों। और हमारे इसमें बी.पी.एड के भी अभ्यर्थी हैं मित्रों। कुछ बी.पी.एड के अभ्यर्थियों ने मुझे कमेंट किया था कि सर आप मेरी प्रोफिशिएंसी जो डेट है उसको नहीं बताते हैं। उनकी मैं डेट डिस्प्ले करूंगा मित्रों, बताऊंगा, सभी की जानकारी दूंगा। चूँकि बी.एड के अभ्यर्थी सबसे ज़्यादा हैं, सबसे पहले मैं उनके लिए बता रहा हूं, लेकिन इसमें सभी के लिए डेटें हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ बी.एड के लिए मैं बता रहा हूँ, सभी के लिए तिथियाँ हैं। तो जो सेकेंड राउंड की काउंसलिंग है वो 21 अगस्त 2021 से प्रारंभ हो रही है। आइए देखते हैं कि इसका शेड्यूल क्या रहेगा। ये रहा मित्रों सेकेंड राउंड काउंसलिंग का शेड्यूल। रजिस्ट्रेशन ये जो मैं बताने जा रहा हूँ ये उन अभ्यर्थियों के लिए मैं सबसे पहले डिटेल दे रहा हूँ जो पहली बार इस काउंसलिंग में शामिल हो रहे हैं। ध्यान दें मित्रों, जो पहली बार इस काउंसलिंग में शामिल हो रहे हैं, जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में शामिल नहीं हुए थे, नए अभ्यर्थी जो पहली बार सेकेंड राउंड में शामिल हो रहे हैं, उनको क्या-क्या करना है। सेकेंड राउंड में जो फर्स्ट राउंड में शामिल अभ्यर्थी थे उनके लिए भी मैं बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले जो नए अभ्यर्थी शामिल हो रहे हैं मैं उनको पूरी डिटेल दे रहा हूं। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है 21 अगस्त से 25 अगस्त 2021 के बीच में। साइट है H E D dot M P online dot G O V dot in पर जा करके आप स्वयं कर सकते हैं, किसी भी साइबर कैफ़े से कर सकते हैं, या मध्य प्रदेश के अंदर हैं तो मध्य प्रदेश के एम पी ऑनलाइन कियोस्कर के माध्यम से भी कर सकते हैं। फॉर्म बहुत ही आसान है, डिटेल उसमें सारी उपलब्ध है। आप साइट में जाएंगे H E D dot M P online dot G O V dot in में, उसमें N C T course counselling पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने जिस कोर्स के लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं एन सी टी कोर्स के लिए, वो उसके सामने आप जाकर के रजिस्ट्रेशन आसानी से कर सकते हैं।
सेकंड नंबर पर आता है चॉइस फिलिंग। आप जैसे ही रजिस्ट्रेशन करते हैं आपको कम से कम 10 कॉलेजों की चॉइस फिलिंग करना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप कितनी भी कर लें, लेकिन कम से कम 10 कॉलेजों की चॉइस फिलिंग करना अनिवार्य है। ये भी मित्रों आपको 21 अगस्त से 25 अगस्त के बीच में ही करनी है। इस बात का विशेष ध्यान दें, रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग दोनों 21 से 25 अगस्त के बीच में करनी है। तीसरे नंबर पर आता है मित्रों वेरिफिकेशन। वे अभ्यर्थी जिन्होंने अभी तक वेरिफिकेशन नहीं कराया है और पहली बार शामिल हो रहे हैं इस काउंसलिंग में, उनको रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग कराने के बाद किसी भी हेल्प सेंटर पर मध्य प्रदेश के जा करके अपने पूरे डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन कराना है। पूरे डॉक्यूमेंट्स का, उसकी भी मैं जानकारी दे रहा हूं अभी कि आपको क्या-क्या वेरिफिकेशन कराना है। ये शेड्यूल था वे अभ्यर्थी जो पहली बार काउंसलिंग में शामिल हो रहे हैं, जिन्होंने अभी तक कोई रजिस्ट्रेशन, कोई चॉइस फिलिंग, कोई भी हेल्प सेंटर पर जाके वेरिफिकेशन नहीं कराया है। अब वे अभ्यर्थी जो प्रथम राउंड, फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में शामिल थे लेकिन उन्हें कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, उनको क्या करना है, आइए देखते हैं मित्रों। यह है शेड्यूल उन अभ्यर्थियों के लिए जिन्हें फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है या कॉलेज अलॉट हुआ है, किसी कारणवश वो एडमिशन नहीं ले रहे हैं। आपको क्या करना है मित्रों, आपको सिर्फ और सिर्फ चॉइस फिलिंग करनी है, आपको कुछ भी नहीं करना है, कहीं पर नहीं जाना है, कोई वेरिफिकेशन नहीं कराना है। जिन अभ्यर्थियों ने प्रथम चरण काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन और वेरिफिकेशन करा चुके हैं उन्हें सिर्फ और सिर्फ चॉइस फिलिंग करना है, कम से कम 10 कॉलेजों की, अधिक से अधिक भी करें लेकिन कम से कम 10 कॉलेजों की आपको चॉइस फिलिंग करना है और पोर्टल शुल्क पचास रुपये पेड करना है। और इस चॉइस फिलिंग को कहीं पर वेरिफिकेशन नहीं कराना पड़ेगा आपको। इसे आप अपने पास इसका प्रिंट आउट निकाल करके रखें और जब भी कॉलेज अलॉट होता है आपको तो उसके बाद हेल्प सेंटर पर आपको जाना पड़ेगा। लेकिन अभी आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ चॉइस फिलिंग करना है और पोर्टल शुल्क पचास रुपये पेड करना पड़ेगा। यहाँ पर कुछ कंडीशन बन रही है मित्रों। बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन तो करा लिया है लेकिन वे ना चॉइस फिलिंग भी कर दिया था लेकिन वे हेल्प सेंटर पर नहीं गए थे। ऐसे अभ्यर्थियों को मैं बताना चाहूँगा कि आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है लेकिन आप हेल्प सेंटर पर रजिस्ट्रेशन वेरिफिकेशन नहीं कराए हैं, तो आपको चॉइस फिलिंग करने के बाद जो रजिस्ट्रेशन आपने किया था उसका प्रिंट आउट और जो सेकेंड राउंड काउंसलिंग का जो आप चॉइस फिलिंग कर रहे हैं, दोनों को लेकर के हेल्प सेंटर पर पूरे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको जाना पड़ेगा और आपको वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा मध्य प्रदेश के किसी भी हेल्प सेंटर पर। मध्य प्रदेश के हेल्प सेंटर की लिस्ट जो मैंने अभी साइट बताई थी H E D dot M P online dot G O V dot in, उस पर पूरी रूल बुक उपलब्ध है। उस रूल बुक में मध्य प्रदेश के पूरे हेल्प सेंटर की लिस्ट दी हुई है। तो जितने भी अभ्यर्थी मैं चाहूँगा कि आप रूल बुक ज़रूर उसको डाउनलोड करें, एक बार उसका अवलोकन करें, क्योंकि उसमें डिटेल पूरी आपको दी हुई है।
अब आगे की तिथि देखते हैं मित्रों, जब आपका रजिस्ट्रेशन, चॉइस फिलिंग और डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन नए अभ्यर्थी करा लेंगे, पुराने अभ्यर्थी जो फर्स्ट राउंड के थे वे अपनी चॉइस फिलिंग कर लेंगे, तो 29 अगस्त 2021 को आपको जो है आपकी जो मेरिट सूची है उसका प्रकाशन किया जाएगा। मेरिट सूची में आप अपना नाम चेक कर सकते हैं 29 अगस्त 2021 को। और सेकेंड राउंड काउंसलिंग जो है उसमें जो कॉलेज अलॉटमेंट होगा मित्रों, वो आपको अलॉट किया जाएगा 5 सितंबर 2021 को। डेट ध्यान रखें, कॉलेज अलॉटमेंट 5 सितंबर 2021 को होगा। अब आइए मित्रों देखते हैं कि सेकेंड राउंड काउंसलिंग में जो नए अभ्यर्थी हैं अगर वो हेल्प सेंटर पर जाते हैं तो उन्हें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने पड़ेंगे। सबसे पहले जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं सबके दो सेट जरूर बनाएं आप, दो सेट के साथ ही जाएंगे। एक सेट जमा होगा, दूसरा सेट आपको वापस मिलेगा, जो आपका वेरीफि-, वेरीफा-, वेरिफिकेशन जो स्लिप मिलेगी वहाँ से उसके साथ वो आपको वापस कर दी जाएगी। इसमें सबसे पहले आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म रहेगा उसका प्रिंट आउट रहेगा। सेकंड नंबर पर रहेगा कॉलेज की चॉइस फिलिंग का प्रिंट आउट। तीसरे नंबर पर है मित्रों 10वीं से ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन तक की मार्कशीट, अगर आपने पीजी कर रखा है तो पीजी की मार्कशीट। यहाँ मैं एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि अगर आपके पीजी या यूजी जिसमें अधिक अंक हों उसी के आधार पर काउंसलिंग में शामिल हों। अगर आपने ग्रेजुएशन में ज़्यादा अंक लिए हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है, तो पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर कम अंक हैं तो आप ग्रेजुएशन बेस पे अप्लाई करें। और अगर आपके ग्रेजुएशन में कम परसेंटेज हैं और पोस्ट ग्रेजुएशन में अगर, अगर आपके ज़्यादा अंक हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन के आधार पर बी.एड में अप्लाई करें या एम.एड में, जहां पर भी आप अप्लाई करना है। फिर उसके बाद आता है आपको मूल निवासी। पाँचवें नंबर पे आधार कार्ड रखना है आपको, जाति प्रमाण पत्र अगर आप किसी कास्ट को बिलोंग करते हैं, गैप सर्टिफिकेट अगर यदि गैप हुआ है आपका, पीजी यूजी करे आपको 2-3 साल बीत चुके हैं और पिछला साल अगर आपका खाली गया है तो आपको गैप सर्टिफिकेट लगाना पड़ेगा। महिला अभ्यर्थी जिनका विवाह हुआ है और सरनेम बदला है, ऐसे महिला अभ्यर्थियों को 50 रुपये के स्टाम्प पेपर पर नोटरी द्वारा शपथ पत्र बनवाना पड़ेगा सरनेम चेंज होने का। और जिनका मैरिज सर्टिफिकेट बन चुका है उनको ये नहीं बनवाना पड़ेगा। मैरिज सर्टिफिकेट की जो मैरिज सर्टिफिकेट है उसका प्रिंट आउट भी चलेगा। लेकिन अगर आपके पास मैरिज सर्टिफिकेट नहीं है ऐसी महिला अभ्यर्थियों के पास, तो अगर सरनेम चेंज हुआ है तो उनको नोटरी के फिफ्टी रुपीज़ के स्टाम्प पेपर पर आपको शपथ पत्र देना पड़ेगा।
अब यहाँ पर देख लें मित्रों, जो भी S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट हैं, इनको परसेंटेज के आधार पर प्रतिशत में जो है उनको सीट अलॉटमेंट उपलब्ध कराया गया है। इसमें मध्य प्रदेश के बाहर के निवासी जो हैं उनको भी ये बेनिफिट दिया जाएगा। यहाँ मैं बताना चाहता हूँ मित्रों कि जो मध्य प्रदेश से बाहर के अभ्यर्थी हैं, तो जो मध्य प्रदेश के बाहर के अभ्यर्थी हैं मित्रों, उनके लिए मध्य प्रदेश के किसी भी कॉलेज में 25% सीटें ही उपलब्ध रहेंगी। आप 100 सीटें हैं जैसे किसी कॉलेज में, तो 25 सीटों पर ही आप आ सकते हैं। 75 सीटों पर या 75% सीटों पर मध्य प्रदेश के मूलनिवासियों के लिए एडमिशन रहेगा। ये स्पष्ट लिखा हुआ है मित्रों, 25% प्रतिशत जो है मध्य प्रदेश राज्य के बाहर के निवासियों के लिए उपलब्ध रहेंगे। तो यहाँ पर आप विशेष ध्यान दें, क्योंकि आप जो है शुरू की 3 राउंड की काउंसलिंग में ही शामिल हो सकते हैं। इसके बाद की भी राउंड चरण काउंसलिंग होंगे, उसका शेड्यूल अभी नहीं दिया है, उसका शेड्यूल उच्च शिक्षा विभाग जारी करेगा, लेकिन उसमें आप शामिल नहीं हो पाएंगे जो मध्य प्रदेश से बाहर के कैंडिडेट हैं। तो आप अगर बाहर से हैं तो आप शुरू की 3 काउंसलिंग का ही मौका मिल रहा है, आप ज़्यादा वेट ना करें, आप इन्हीं 2 राउंड काउंसलिंग जो बची हैं शेष, इसमें ही आप अप्लाई करें। अब आइए एक बार योग्यता देख लेते हैं मित्रों। B A B Ed, B S C B Ed और बी एल एड तीनों के लिए 12वीं में 50% अंक होना अनिवार्य है, ये ध्यान दें मित्रों। 12वीं जिसे आप हायर सेकेंडरी या कहीं पर इंटरमीडिएट बोलते हैं, तो आपको इसमें 50% अंक होना अनिवार्य है। एस सी एस टी जो अभ्यर्थी हैं इनको 5% अंकों की छूट प्रदान है। इसी प्रकार जो एम एड के अभ्यर्थी हैं इन्हें 50% अंकों के साथ ग्रेजुएशन होना अनिवार्य है और 50% अंकों के साथ बी एड भी होना अनिवार्य है। वहीं जो हमारे बी एड के अभ्यर्थी हैं मित्रों, इन्हें 50% अंकों के साथ ग्रेजुएशन में होना अनिवार्य है। अगर ग्रेजुएशन में 50% नहीं है तो पोस्ट ग्रेजुएशन अगर उन्होंने कर रखा है तो पोस्ट ग्रेजुएशन में 50% अंक होना अनिवार्य है। पीजी या यूजी दोनों में से किसी एक में भी अगर 50% हैं आपके या उससे अधिक अंक हैं तो आप बी एड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर भी S C S T candidate को 5% की छूट है, लेकिन जो इंजीनियरिंग के छात्र हैं या इंजीनियरिंग जिन्होंने कर रखी है उनको 50 की जगह 55% अंक होना अनिवार्य है। ये फॉर्म मित्रों आप स्वयं या एमपी ऑनलाइन के उसके पास जा कर के भर, भर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और जनरल कैंडिडेट के लिए ढाई सौ रुपये का शुल्क रखा गया है और जो चॉइस फिलिंग करेंगे उसके लिए पचास रुपये का अतिरिक्त शुल्क रखा गया है। तो ये दोनों चीज़ें आपको करना अनिवार्य है और हेल्थ सेंटर पर वेरिफिकेशन नए अभ्यर्थियों को कराना ज़रूरी है।
तो ये शेड्यूल था मित्रों जो सेकेंड राउंड काउंसलिंग है, और पूरी जानकारी मैंने उपलब्ध कराने की कोशिश करी है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जो साइट दी हुई है H E D M P online dot G O V dot in पर जा कर के आप रूल बुक ज़रूर डाउनलोड करें, उसका अवलोकन करें, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर भी अगर कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा संपर्क करें, मैं आपकी बराबर पूरी मदद करने का प्रयास करूंगा। धन्यवाद, नमस्कार। मित्रों, यहाँ एक चीज़ और मैं बोलने जा रहा हूँ, मध्य प्रदेश के अंदर शासकीय कॉलेजों में बी.एड होने जा रहा है। सन 2008 के बाद पहली बार 2021 में मध्य प्रदेश शासन ने जो सरकारी बी.एड कॉलेज हैं उसमें एडमिशन की प्रक्रिया सभी अभ्यर्थियों के लिए खोल दी है। अब उसमें जो सामान्य कैंडिडेट हैं, अभी तक सिर्फ टीचरों के लिए ये सीटें उपलब्ध थीं, अब जो बाहरी स्टूडेंट हैं उनके लिए भी गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन चालू हो गए हैं 16 तारीख आज से दिनांक से, और इसका भी मैं वीडियो जल्द ही जारी करने जा रहा हूं मित्रों। ये एक जानकारी थी, धन्यवाद।